हे दोस्तों टॉफा हिंदी चलर पर आपका स्वागत है मेरे नामे साहिद और आज हम बात करने वाले हैं अपकमिंग साउथ इंडियन रिमेक मूवी के बारे में 2021 में आपको कई ऐसी साउथ की फिल्में देखने को मिलेंगी जो रिमेक होंगी तो वो कौन-कौन सी फिल्में हैं कि इन फिल्मों से रिमेक हो रही हैं और कब तक रिलीज हो सकती है तो सभी बातों की जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है तो चलिए जानते हैं 2021 में आने वाली साउथ की 5 रिमेक मूवी के बारे में तो अगर आपको भी ऐसा इंटेस्टी मुड़ी देखना पसंद है तो हमारी चलेलों को सब्सक्राइब करें और साथ में उस घंटी को भी दबाएं ताकि नए वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुँचे नमबर पाच मारा मारा फिलीम 2015 में आई सुपर हिट मल्यानन फिलीम चार्ली की रिमेक होगी चार्ली की कहानी टेसा के इदगिर्द घूमती है टेसा को अपने नए घर में चार्ली की बनाई हुई इसकेश मिलती है जिसमें उसने अपने जिंदalin की के बारे में लिखा होता है टेसा उसे पढ़के चार्ली से मिलने कि कोशिस करती है अब टेसा चार्ली से मिलते है या नहीं यही फिल्म की कहानी है वैसे तो काफी सिंबल है लेकिन डायरेक्टर ने जिस तरह से फिल्म को परदे पेस किया है वू लाजवाब है। सलके सर्मान और परवती ने जबर्द सेक्टिंग की है उसी फिल्म को अब तामिल में रिमेक किया रहा है जहां हमें आर माधवान और सर्दा सिनिनाद फिल्म के मेर रोल में नजर आएंगे फिल्म पूरी तरह से कंपलीट है जिसे जर्वरी 2021 में एमाजन प्राइम पर रिलीज के जाएगा नंबर चार थली पोगाठे अपकमिंग रॉमेंटिक कॉमेंटी ड्रामा फिल्म है जिसे आर कनन ने डारेक किया है अथरवा फिल्म के ल जादा कलेक्शन किया था उसी फिल्म को तामिल में रिमीक के जा रहा है फिल्म का नाम थलीट पोगाठे है जिसे 2021 में रिलीज के जाएगा वैसे अगर आप निन्नुकोरी फिल्म को हिंदी में देखना चाहते हैं तो ये फिल्म यूटूब पर अवेलिबल है नंबर तीन इस फिल्म को थाडम से रिमीक किया जाएगा थाडम 2019 की और अब तब बेस्ट सस्पेंस थिल्लर फिल्म है जिसकी कहानी दो जुड़ूआ भाईयों की है एक काफी सीधा साधा है और एक थोड़ा सा टपोरी है एक मडर होता है जिसको इन में से किसी एक ने किया है तो मडर क किसा और तरिमुला डारेकर हैं फिल्म का टीजर तो आ चुका है लेकिन अभी फिल्म की रिलीज डेट कनफर्म नहीं हुई है हार रूमर है कि ये फिल्म जनवरी 2021 में रिलीज होगी वैसे अगर आप थाडम को हिंदी में देखना चाहते हैं तो ये फिल्म भी हिंदी में य लॉकपास्टर फिल्म आसुरन की रिमेक होगी आसुरन में धनुस लीड रोल में थे अब लीड रोल कहें या यू कहें कि धनुस इस फिल्म की जान थे और भाया वैतरी मारन यार यह जो जोड़ी है वैतरी मारन और धनुस की इन्होंने जितनी भी फिल्में की हैं सब एक स जरूर कहूँगा कि वेंकेटेस इस फिलीम में गजब के एक्टिंग करते नजर आएंगे जिसकी जल्ड़ाख हमें किलिप में नजर आती है नारप्पा की सुटिंग अभी चल रही है जो बहुत ही जल्द खतम हो जाएगी ये फिलीम भी 2021 में ही रिलीज होगी नमबर एक फिलीमों के रिकोर्ड तोड़ दिये थे करिब 200 करोड की कमाई के साथ ये फिलीम मर्यालम सिनेमा में नमबर वन पर है खरब अब इस फिलीम को तरगू में रिमेक किया जा रहा है जहां हमें चिरन जीवी मोहल लाल का रोल प्ले करते नजर आएंगे फिलीम की ऑफिसल या तो 2022 में रिलीज होगी तो दोस्तों ये थी साउथ की पांच रिमेक फिल्में जो आपको 2021 में देखने को मिलेंगी तो आप इन फिल्मों में से किस फिल्म के लिए सबसे जादा एक्साइटेड हैं हमें कमेड में जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तो करना तो बिल्कुल ना भूलें धन्यवार